अब हम बात करेंगे ऐसे लोगवाओं की जिनका नाम X से शुरू होता है अब भाई काफी सारे लोगवाओं को काफी अश्चरे है कि यार X किस का नाम होगा भाई X से किस का नाम शुरू होगा बिल्कुल आपकी बात सकते हैं बट यहां पर हम जरूर बात करेंगे क्योंकि लेटर है तो नाम भी होता होगा बच्पन जवानी और बढ़ापा कैसा जाता है इनका इनके बारे में जरूर बात करेंगे और जैसा कि हमने यह आपर लिखा है कि वहिया जो जारू कर्मत लगन शील यूद्दा और एकदम वीर्ता से भरपूर कहाणियों के मुख्य पात्र जैसे होते हैं यह epic personality होती है epic मतलब एतिहासिक personality होती है और काफी आकरशक होते है खूब तेज बोलने वाले होते है और रहष्यों से भरपूर होते है इनको अपनी वर्थ पता होती है और थोड़े arrogant और जिंदा दिल इनसान होते है यह ex नाम के लोगबाग खेर हम आपको बताते हैं कि ex नाम के लोगबाग कौन कौन है पहले हम Bollywood से शुरू करते है आपको यकीन नहीं होगा ex नाम की जो actors की list है वो खली पड़ी है इसमें कुछ नहीं है और actresses की बात करें तो ex नाम की list बनाई ही नहीं है इसमें इसमें बनाई ही नहीं है लेकिन मैं आपको बताऊँगा कि ex नाम के लोगबाग कौन कौन है सबसे पहला आता है Chinese President China के President Xi Jinping का जिनका जो नाम है वो x i से शुरू होता है xi जो है वो x i है ऐसी एक जो शा रोजाने है ये भी actress है एक x a v i है यवी फुटबॉलर है एक बार हम एक स्कूल की लाइन में थे तो वहाँ पर एक पेरेंट ने अपने बच्चे का नम जेना लिखवाया था x e n a ओके जेंडर बरकले इनका भी ये भी जो है एक्टरेस है ये भी जो है एक्टर है जेवी एर वोड्स ये भी प्रोफेशनल रेस्लर है और जेंडर केज तो आपने सुनाई होगा x a and d e r विंड डीजल की जो जो मलब जो मलब सिरीज है ट्रपल एक्स वाली उसमें जो है उनका नम ये जेंडर केज है और यहाँ पर जेमेना न रेते हैं जो की एक्टरेस है जेवियर सरानो एक्टर है और जो की जो की जो है एक एक्टर है एक x u x a है जो की एक्टर है और टेलीवेजन प्रेजेंटर है जेवियर नाइडू है एक अपने इंडियन जो सिंगर और वोकलिस्त है इसी तरीके से जेवियर नाम के तो बहुत सारे लोग मिल रहे हैं जेवियर भी मिल रहे हैं एक X-A-N-A-N-A गुस्माव है गजाना गुस्माव जो की प्रेसिरेंट ह है किसी कंट्री के जेनी जारडिन है X-A-N-I जारडिन है जो की यर्नलिस्त है और एक जेनव भी नाम है जेनव जेनी यह सब नाम Q-A-N-A-N-U है जेमिना सरनाना एक जो है मैक्सिकान है ये भी एक स्थार है जैनो क्रेटस एक फिलोसफर हुए है और जेबियर और ये एक जुन्जी है X.U.N.Z.I. ये चाइनीज फिलोसफर रहे है X.U.MING है एक जुमिंग है जो की बिजनेस परसन है जुजैंग है एक X.U.Z.E.N.G. ये फिल्म डिरेक्टर है तो इस तरह से ये X नाम के लूग वाग है जो काफी रेर है मलब it is one of the rarest personality खेर हम बात करते हैं X नाम के लूग वाग जो कैसे होंगे ये ये एक तरीके से खोज करता होते हैं जो हर चीज को खोजते हैं नेचुरल सीकर हैं नेचुरली ये थोड़ा सा आनन चाहते हैं comfort पसंद है इनको और ये जो है इनको किसी भी प्रकार के commitment पसंद नहीं है अगर हम negativity की तोर पर देखा जाएं तो ये काफी दिल फैक भी मने जाते हैं अपने promises को पूरा करने में इनको दिक्कत होगी और ये affections और अपने जो दिल के मामले हैं उनमें भी थोड़ा सा उच नीज का बरताव करते हैं तो यहाँ पर हम और भी बात करेंगे कि और ये कैसे होते हैं तो X नाम की जो लोगवाग हैं उनको एक तरह के risk categories में रिखा गया है और ये कोई भी risk उठा लेंगे कोई भी जो impossible task है उसको भी उठा लेंगे ठीक है और ये लोगवाग कुछ भी करने को तियार हो जाएंगे किसी भी हद तक जिसमें इनको adrenaline rush मिले मलब जिसमें इनको adventure दिखे लेकिन आपको जब आप इनसे बात कर रहे हों एक्स नाम के लोगवागों से तो आपको थोड़ा सा ज्यान रखना पड़ेगा कि वह कुछ जो है इस तरह की बात ना हो जाए मजाग मजाग में जिसको यह बहुज़ादा seriously ले ले ठीक है including this rush अब हम थोड़ा सा deep में जाएंगे जो एक्स नाम के जो लोगवाग है वह बहुत ही ज्यादा extreme मलब extremities में जिन्दगी जीते हैं बहुत ही ज्यादा या तो enthusiasm और बहुत ही ज्यादा जोश से भरे हुए लोगवाग होंगे कुछ भी करेंगे talented होंगे no doubt about it और हमेशा एक बार में अपना काम खतम करेंगे और बहुत सारे कामों को एक साथ भी शुरू करतेंगे दोस्त बनाने में अच्छे माहिर होते हैं अच्छे cultures को सीखते हैं और और जो भी X के नाम के जिसे जेवियर होगए वो अच्छे worker मिलेंगे आपको अच् अगर ज्यादा काम लेना है तो इनको बिजी रखना बिजी रखवाना पड़ेगा Carriers अगर देखा जाए यह वियर नाम के लोग बाग काफी हद तक teaching में और health में जो है अच्छे successful देखे गए हैं multitasking में जो जो भी adventurous वाले काम है उनमें यह ज्यादा successful माने गए हैं और बहुत सारे जो है मालब यह two timings और three timings मालब यह पोले तो कि यह भी करने में professions में यह भी करने के लिए त्यार हो जाएंगे लेकिन love affair एक से ज़्यादा भी एक बार में चला सकते हैं इसमें कोई भी इनको problem नहीं होगी और नहीं यह इनके जो है तरीके से nature का ही हिस्सा होगा अब यह जो है अपने जो इनके secrets हैं किसी के साथ में खास तोर पर share बिलकुल नहीं करते हैं तो अब हम बात करेंगे कि X नाम वालों की जीवन यात्रा किस तरीके से शुरू होती है बच्पन से और जवानी और बुड़ापा तो बच्पन में यह जो बच्चा होगा जो X न जा रहे होंगे इस तरह के लोग बाव होंगे ओके यह बच्पन पढ़ाई लिखाई में बहुत ज्यादा इंट्रेस्टेट नहीं होगा इस बच्पन करेगा पढ़ाई लिखाई भी कर लेगा तो एडवेंचर की तरफ यह बढ़ जाएगा और एकदम वीरता से भरपूर ह होते हैं और ऐसा होता है कि जैसे कोई कहानी हो कोई ना यतिहासी कोई नौवल हो जिस से निकल के आ रहे हूं काफी अकरशक होंगे दिखने में अच्छ होंगे लंबे वालों का शौक होता है और खूब तेज बोलने वाले होंगे काफी उची पिछ में बात करेंगे यह बात्रमदाने जाते हैं तो इनको जो अती अपनी बर्थ बर्छ पता होती है कई यह पार रिया थोड़ा सा घँंदी वी वह करके बात्चीत करने लगते हैं arrogant हो जाते हैं थोड़े से और अगर और अगर आप इनकी संगत में हो या आप इनके फ्रेंड हो तो आप आउगे लोग वाग हो जिंदा दिल होते हैं बिल्कुल मैं एकदम lively होते हैं अच्य मजाग पसंद हैं अच्छे कपड़े पैनना पसंद है काले पैनना पसंद करते है अदिक्तर शेड्स करते है अदिक्तर और बहुत ज्यादा लोगवागों में उलजते नहीं है लेकिन उलज जाएं जगडा कटने में पीछे नहीं अटते एक तरीखे से देखा जाया तो लेकिन इनकी जो कहानिया है वो इतनी ज़्यादा मशूर होंगी अपने सरकल में काफी ज़्यादा मशूर होंगे दिलफेक आशिक की तरीके से और योद्धाओं की तरीके से होते हैं एकदम वीरता से भरपूर एडवेंचर से तो ऐसा लगेगा कि भाई यह जो एडवेंचर ही इनके लिए बना है कोई जो एडवेंचर गेम है काफी सक्सेस्फुल होते हैं फुटबॉल में काफी सक्सेस्फुल होते हैं हाइकिंग में और जो ट्रेलिंग में इस तरह के इनको जो है लेकिन ये अधिक तरह डाइम में ये अकेला रहना पसंद करते हैं इनको commitment बिल्कुल भी पसंद नहीं है किसी भी तरह का किसी भी खन्या या किसी भी के भी साथ में commit करने के लिए हसानी से तयार नहीं होंगे लेकिन इनकी life एक fle थोड़ा सा थोड़ा सा जो है बॉड़ी से शीड होते चले जाएंगे बॉड़ी थोड़ा सा कमज़र होती चली जाएगी मोटी नहीं होते हैं लीन एंधिन होते हैं और यह इनको जो है अपने जो बॉड़ी का fat एनको उसको बिल्कुल maintain करके रखना चाहिए मैं बहला मोट नहीं हो लेकिन अपना ख्याल जो है रखना चाहिए इनको एकदम बुनी बिल्कुल ना हो जाएं because that will cause issues later in the part of life तो जाने से पहले खहना चाहता हूं अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजे and thank you very much for watching God bless you all right then take care bye bye